Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. तो जैसा कि बच्चों आपको पता है कि मैंने आपके लिए एक सीरीज प्रारंभ की है कि सारे जितने भी हिंदी व्याकरण के जो टॉपिक हैं उनसे संबंधित मैं आपको जिस प्रकार से इसमें मैंने कारक प्रकरण स्टार्ट किया तो कारक प्रकरण से संबंधित हम 40 से 45 क्वेश्चन करेंगे, जिससे आपका एक एक जो कारक है वो अच्छे से क्लियर हो सके। उसी प्रकार से वचन, लिंग, फिर समास, संधि, प्रत्यय, उपसर्ग, अव्यय शब्द, अव्यकारी शब्द बोलते हैं इनको, सारे के पचास पचास क्वेश्चन करेंगे, जिससे आपका टॉपिक बहुत ही अच्छे से क्लियर हो सकता है। तो आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। कारक के संबंध में कौन सा युग्म सही नहीं है? तो बच्चों मैंने आपको जब से मैंने क्लास बनाना शुरू किया है आप लोगों के लिए, तब से मैंने आपसे एक ही बात बोली है, जब भी आप क्वेश्चन को हल करें तो उसमें सही नहीं है या है, इसको आप ज़रूर देख लें। उसमें यस पूछा जा रहा है या नो पूछा जा रहा है, उस पर आप ज़रूर फोकस करें। परीक्षा में यदि आपने छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर कर दिया तो आप लाखों विद्यार्थियों से पीछे रह सकते हो। यदि आपने इन छोटी छोटी चीज़ों को एक्सेप्ट कर लिया तो आप एक दो नंबर आगे ही रहोगे, घाटे में नहीं रहोगे, आपको प्रॉफिट ही होगा, लॉस नहीं होगा। तो इसमें क्या पूछा है, सही नहीं है। पेड़ से पत्ता गिरा, अपादान कारक। ओ लड़के धीरे चल, संबोधन कारक। छत पर चले जाओ, अधिकरण कारक। छात्र अध्यापक से शिक्षा लेते हैं, अपादान कारक। तो बच्चों, तो मैं थोड़ा ब्रेक ले लेती हूँ उसमें, जब जब तक आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दे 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 दो, इसका राइट आंसर क्या होगा। फिर इसके बाद इसका एनालिसिस करते हैं किस प्रकार से, कौन से में नहीं है। पेड़ से पत्ता गिरा, आपको पता होगा अपादान क्या होता है, अलग होने के अर्थ में होता है, बिगलाव होता है, इसमें अलगाव होता है, तो ये तो बिल्कुल सही है। ओ लड़के धीरे चल, ओ लड़के धीरे चल, तो इसमें संबोधन किया जा रहा है, संबोधन चिन्ह भी है, तो ये भी बिल्कुल सही है। अगला क्या है इसमें, छत पर चले जाओ, अधिकरण कारक, ये भी बिल्कुल सही, आपको पता होगा मैं और पर अधिकरण के रूप में, ये भी बिल्कुल सही है। छात्र अध्यापक से शिक्षा लेते हैं, छात्र अध्यापक से शिक्षा लेते हैं, अपादान कारक, ये भी बिल्कुल सही है बच्चों। तो इसमें मैं आपको इसमें कर देती हूँ पेड़ से पत्ता गिरा करण कारक, इसमें क्या कर देती हूँ, करण कारक। आपको पता होगा जिससे विधिवत शिक्षा ली जाए, जिससे विधिवत शिक्षा ली जाए उसमें अपादान कारक ही होता है। तो इसमें करण कारक कर दिया मैंने, तो इसका गलत युग में कौन सा होगा, फर्स्ट विकल्प, तो ये सही होगा। बच्चे ने जिसने ये क्वेश्चन बनाए थे वो मेरी स्टूडेंट है जो मेरे पास पढ़ने आती है, वो इन क्वेश्चनों को बनाती है, तो बच्चों को उस पर से माइनर मिस्टेक हो जाती है।
नेक्स्ट, आप सुबह क्यों बैठे हैं, रिक्त स्थान पर उचित विकल्प चुनिए। को, से, के, ने। ये एक बार पूछा गया क्वेश्चन है। इस प्रकार से रिक्त स्थान दे दिया जाता है तो आप इसमें से उचित विकल्प चुनिए। आप सुबह से क्यों बैठे हैं, आप सुबह को क्यों बैठे हैं, नहीं फिट हो रहा। आप सुबह के क्यों बैठे हैं, नहीं फिट हो रहा। आप सुबह ने क्यों बैठे हैं, नहीं फिट हो रहा। तो आप सुबह से क्यों बैठे हैं, ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, आपका मित्र मिला बाग में, आपका मित्र मिला बाग में उपयुक्त कारक का आपका पत्र मिला, माफ करना बच्चों, आपका पत्र मिला वाक्य में, यहाँ क्या आएगा, वाक्य। आपका पत्र मिला वाक्य में प्रयुक्त कारक का चिन्ह चयन कीजिए। आपका पत्र मिला वाक्य में कौन सा कारक है आपको बताना है बच्चों। अपादान कारक, संबंध कारक, संबोधन कारक, संप्रदान कारक। तो बच्चों आपने राइट आंसर इसका दे दिया होगा कमेंट बॉक्स में, I hope. तो आप संप्रदान इसमें कहीं है के लिए? नो, ये ऑप्शन डिलीट हुआ। संबोधन कारक है? नहीं, ये ओ अरे बिल्कुल नहीं है। अपादान है, आपका पत्र मिला, कहीं इसमें अलगाव महसूस हो रहा है आपको? नहीं। आपका पत्र मिला, इसमें आया है बच्चों का, इसमें क्या आया है का, का की के, तो ये किसके समूह परसर्ग है, किसके परसर्ग विभक्तियां हैं, ये संबंध कारक की। तो राइट आंसर कौन सा होगा, दूसरा विकल्प। नेक्स्ट, कौन सा विकल्प कारक की दृष्टि से असंगत है? क्या पूछा है बच्चों, असंगत। मोहन कार से बाजार गया, करण कारक, मोहन बाजार गया। अगला दे रखा है इसमें बच्चा साइकिल से गिर गया, अपादान कारक। लड़कियां कक्षा में बैठी हैं, अधिकरण कारक। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, संप्रदान कारक। तो बच्चों आपने राइट आंसर दे दिया होगा। और मैं बच्चों आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, जितने भी इस क्लास को आप लोग देखते हैं वो सभी आंसर दिया करें। आप इसकी टेंशन ना लिया करें ये गलत होगा या सही होगा। गलत होगा तो आपको और फोकस करना पड़ेगा, आपको और भी फोकस करोगे कि ये आंसर मेरा गलत कैसे हुआ, तो आप उसको ध्यान से सुनोगे कि इसमें सही कौन सा होगा। तो बच्चों प्लीज़ आप जितने भी इस क्लास को देखते हैं वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दिया करें। बच्चों आपको भी मोटिवेशन मिलेगा, आपको भी आत्म कॉन्फिडेंस आएगा अपने अंदर कि मेरे कितने सही हुए।
तो बताइए बच्चों इसमें क्या होगा, कौन सा विकल्प कारक की दृष्टि से असंगत पूछा है? मोहन कार से बाजार गया, बिल्कुल सही है, साधन का काम कर रहा है, ये बिल्कुल सही हुआ। अगला दे रखा है इसमें, बच्चा साइकिल से गिर गया, बच्चा साइकिल से अलग हुआ है ना, तो अपादान बिल्कुल सही है। लड़कियाँ कक्षा में बैठी हैं, लड़कियाँ कक्षा में बैठी हैं, तो कक्षा में है ना, बिल्कुल सही है, अधिकरण कक्षा में। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, ये बिल्कुल गलत है बच्चों। इसमें कहाँ आ रहा है के लिए, संप्रदान के लिए होता है ना, कहाँ आ रहा है, नहीं आ रहा ना। चार दिन की, की शब्द आ रहा है इसमें, क्या आ रहा है बच्चों, की शब्द। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, तो की आता है तो आपको ऑब्वियसली आपको पता है क्या होता है, अधिकरण। क्या होता है बच्चों, अधिकरण। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं इसमें बच्चों, अगला है बीसवें नंबर का, झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, वाक्य में कारक चुनिए। झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, वाक्य में कारक चुनिए। संबंध कारक, कर्म कारक, करण कारक, अधिकरण कारक। तो बता बताइए बच्चों, अधिकरण में पेपर नहीं आ रहा, ऑप्शन गलत, डिलीट हुआ। करण कारक बताइए, करण कारक होगा क्या इसमें, साधन के अर्थ में आ रहा है, नहीं। कर्म कारक को आ रहा है, नहीं। संबंध होगा, क्योंकि झगड़ा मेरे, रे आ गया ना, उसके आ गए दोनों शब्द, रे और के, रा री रे, काकी के, नानी रे प्रयोग होते हैं, तो संबंध कारक बिल्कुल सही है। जो नए बच्चे हैं वो क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स वगैरह वगैरह के साथ भी आप बच्चों इस क्लास को शेयर किया करें। और मैं आपको बताना चाहूँगी, डेली क्लास सात पीएम होती है। डेली कब होती है बच्चों, सात पीएम, तो आप जरूर जुड़ें। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को, देवेंद्र मैदान में खेल रहा है, वाक्य में कौन सा कारक है? अधिकरण कारक, संबंध कारक, कर्म कारक, अपादान कारक। देवेंद्र मैदान में, मैदान में, मैं आ गया ना, तो इसमें आपको पता है सीधा सीधा किसमें जाएगा, अधिकरण में जाएगा। नेक्स्ट, कारक के संबंध में अनुचित विकल्प का चयन कीजिए। अन्य धन उचित, अनुपसर्ग हो गया और उचित का विलोम हो गया अनुचित, बिल्कुल सही है ना बच्चों। विकल्प का चयन कीजिए, कारक के संबंध में अनुचित विकल्प का चयन चयन कीजिए। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं, अपादान कारक। संगीत से गाना नहीं गाया गया, संगीता से गाना नहीं गाया गया, कर्ता कारक। बड़ों को नमस्कार, संप्रदान कारक। सब प्राणी आंखों से देखते हैं, करण कारक। तो बच्चों बताइए क्या होगा इसका। I hope आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में आंसर दे दिया होगा।
तो क्या होगा देखते हैं, सब प्राणी आँखों से देखते हैं, तो इसमें आँखें करण का काम कर रही हैं, साधन का कारण काम कर रही हैं। सब प्राणी आँखों से देखते हैं, तो आँखें क्या हैं यहाँ पे, साधन हैं, तो ये बिल्कुल सही है। बड़ों को नमस्कार करना चाहिए, आपको पता होगा, आपने संस्कृत में भी पढ़ा होगा, नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। बड़ों के लिए नमस्कार करना चाहिए, संप्रदान बिल्कुल सही है। संगीता से गाना नहीं गाया जाता, तो बच्चों मैं आपको बताना चाहूँगी कर्तरी वाच्य और कर्म वाच्य दोनों में ही कर्ता कारक का प्रयोग किया जाता है। संगीता से गाना नहीं गाया गया, तो इसमें भी संगीता से गाना नहीं गाया गया, ये बिल्कुल सही है। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है, तो अपादान नहीं होगा, आपको पता है। बहुतों में से किसी एक को चुना जाए, बहुतों में से किसी एक को चुना जाए तो उसमें क्या होता है बच्चों, उसमें अधिकरण कारक होता है। जहाँ बहुतों में से किसी एक को अच्छा या बुरा बतलाया जाता है वह अधिकरण कारक होता है। उसी प्रकार से जिस प्रकार से नदियों में गंगा पवित्र है, उसी प्रकार से ये कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं। कविशु, आपने कवि नाम पढ़ा होगा संस्कृत में। अपादान कारक, तो इसमें अपादान नहीं होगा, ये गलत है। इसमें क्या आएगा बच्चों, कवियों में, में भी आ रहा है इसमें अधिकरण, क्या होगा बच्चों, अधिकरण। नेक्स्ट, आज रात तुम्हारे घर सोना बरसेगा, वाक्य है ये बच्चों। वाक्य में उचित कारक का चयन कीजिए। संबोधन कारक, संप्रदान कारक, अधिकरण कारक, अपादान कारक। आज रात तुम्हारे घर सोना बरसेगा, तो बताइए संबोधन तो इसमें होगा ही नहीं, कहीं भी संबोधन नहीं है, तो ये तो डिलीट कर ही दो आप। अपादान होगा नहीं क्योंकि अलग होने का भाव नहीं है। तो बच्चों बताइए क्या होगा इसमें, संप्रदान के लिए कहीं नहीं है तो ये ऑप्शन भी डिलीट। तो कौन सा बचा हमारे पास, तीसरा विकल्प बचा, अधिकरण कारक। कैसे हुआ बच्चों, मैं आपको बताना चाहूँगी, कभी-कभी अधिकरण कारक में कारक चिन्हों का लोप हो जाता है। यहाँ पर कहीं भी कारक चिन्ह नहीं है, लेकिन आप इस वाक्य को इस प्रकार से बोलते हो कि आज रात तुम्हारे घर में सोना बरसेगा, तुम्हारे घर में, तो यहाँ पर मैं का प्रयोग होता। किसका प्रयोग होता बच्चों, मैं का प्रयोग। आज रात तुम्हारे घर में सोना बरसेगा, आज रात तुम्हारे घर में सोना बरसेगा। वाक्य में उचित कारक का चयन कीजिए, तब आप समझ जाते हैं कि इसमें मैं का क्या हुआ है, लोप हुआ है, विलुप्त हुआ है। लोप इसमें, इसमें आया नहीं है, लोप का मतलब है मैं इसमें आया नहीं है। आज रात तुम्हारे घर में सोना बरसेगा।
और मैं आपको एक एग्जाम्पल और बताती हूँ। इस जगह पूर्ण शांति है। अब इस जगह पूर्ण शांति है तो इसमें भी अधिकरण है। कैसे? आप इस वाक्य को इस प्रकार से भी बोल सकते हो, इस जगह पर पूर्ण शांति है। I hope बच्चों आपको क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैं आपकी शरण में आया हूँ, वाक्य में उचित कारक का चयन कीजिए। शरणागत, आप, आपने पढ़ा होगा समास में, शरणागत, शरण धन आगत। यदि संधि की दृष्टि से देखा जाए तो इसमें दीर्घ स्वर संधि हो गई। यदि समास की दृष्टि से देखा जाए तो शरणागत, शरण को आया हुआ, तो कर्म तत्पुरुष समास होगा। अपादान कारक, अधिकरण कारक, संप्रदान कारक, कर्म कारक। तो बताइए बच्चों क्या होगा इसमें? मैं आपकी शरण में आया हूँ। और यदि बहुत से बच्चे इसको इस प्रकार से भी कर सकते हैं, मैं आपकी शरण को आया हूँ, तो यदि इसमें सेंटेंस इस प्रकार से होता, मैं आपकी शरण में आया हूँ, तब तो ये कर्म कारक में चला जाता। लेकिन इसमें आया हुआ है, मैं आपकी शरण में आया हुआ हूँ, तो मैं किसमें होता है? अधिकरण कारक में, तो कर्म कारक नहीं होगा। तो इसमें कौन सा होगा बच्चों? अधिकरण कारक होगा। वैसे इन वाक्यों का प्रयोग वैकल्पिक दृष्टि से किया जाता है, विकल्प के अनुसार हम इन्हें सेलेक्ट करते हैं, विकल्प के अनुसार। अब मैं तो अधिकरण और मैं आपकी शरण को आया हूँ तो कर्म होता। I hope बच्चों आपको क्लियर हो गया होगा। तो I hope आपने सारे क्वेश्चन को हल किया होगा। कमेंट बॉक्स में आंसर दे के ऐसी मैं आप लोगों से अपेक्षा करती हूँ। इसी प्रकार से महत्वपूर्ण क्वेश्चन यदि आपको करने हैं तो क्लास से बने रहे और अदर्स को भी शेयर कर दिया करें। मिलते ही ऐसे ही महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care all of you.